आलोक जी, आपसे शुरुआत कर रहे हैं डिबेट की। खड़गे जी कह रहे हैं कि चूहे जैसी चाल चल रहे हैं देश के प्रधानमंत्री। आपके एक और बड़े नेता कहते हैं कि हमारे सेना पिट कर वापस आ गए। क्या ये एक विपक्ष की भूमिका है? इस तरह की बयानबाजी से सेना को और देश की गरिमा बढ़ेगी?
नहीं, बीस जवानों की शहादत के बाद देश की गरिमा बढ़ी थी, घटी थी। मोदी साहब जब पिछले चुनाव में 2014 में आए थे तो नारा क्या, मर जवान मर किसान, उससे तो सेना का शायद काफी मनोबल बढ़ा होगा। जब लव लेटर की बात आ रही थी कि लव लेटर लिख के जा रहे हैं, तब तो जरूर हुआ होगा, मनोबल बहुत बढ़ा होगा। लव लेटर की बात और मर जवान मर किसान का नारा हम तो देकर नहीं आए थे। जब तापिर गांव इनके सांसद ने अरुणाचल प्रदेश में कहा कि 60-70 किलोमीटर तक चीनी अंदर घुस आए हैं और ये मीडिया और ये संसद खामोश है, तब तो जरूर कहीं ना कहीं सम्मान बढ़ा होगा। इनके पार्षद और तीन दिन पहले इनके एक सांसद सुब्रमण्यम स्वामी, उन्होंने जो जो कहा है कि सरकार झूठ बोल रही है, उसके बाद तो सेना का कहीं ना कहीं मनोबल बढ़ा होगा। मुझे लगता है कि ये बेकार के जो आ, सेना के पीछे छुपने के जो रास्ते ढूंढती है बीजेपी, गलत है।
ये सब घर से ही हैंडीक्राफ्ट का बिजनेस करके हर महीने लाखों कमाते हैं। आपको भी ये करना है, इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
आप संसद में क्यों नहीं डिस्कशन कराना चाहते? क्या चाइना ने हमारे जो पेट्रोलिंग की आर्मी की क्या उसको पूरी तरह से फिंगर थ्री तक, फिंगर पॉइंट थ्री तक रोक नहीं दिया है? क्या तमाम जगह पर चाइना ने अपने पूरी तरह से स्ट्रक्चर्स नहीं बनाए हैं? क्या मैकमोहन लाइन से आगे उन्होंने 101 घरों का गांव नहीं बसाया है? क्या सैटेलाइट इमेजेस झूठ बोल रही हैं? सब कुछ झूठ बोल रहा है, केवल एक मोदी जी और उनकी छवि जो है वो केवल सत्य बोल रही है। हम कह रहे हैं कि आप डिस्कशन कराइए, डिस्कशन नहीं कर।
जी। हम्म।
हम कह रहे हैं कि व्हाइट पेपर लाइए, आप व्हाइट पेपर नहीं लाएंगे। हम कह रहे हैं कि आप एक डिफेंस मिनिस्टर से प्रेस कॉन्फ्रेंस करा दीजिए, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं होगी। पार्लियामेंट में आएंगे, चार सेंटेंस बोलेंगे और चले जाएंगे, और पूरा विपक्ष शांति से देखे। देखिए, रक्षा नीति हो चाहे विपक्ष नीति हो और चाहे वो विदेश नीति हो, विपक्ष जो है उसका हिस्सा है और संसद सरकार से ऊपर है।
जी,
अगर संसद में कोई डिस्कशन होना चाहिए तो वो क्यों नहीं हो रहा है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
ठीक है आलोक जी, मतलब ठीक है आलोक जी, मतलब पिटाई वाले बयान से देश की और सेना की गरिमा बढ़ी।
आप देखिए, मैं समझता हूं कि राजनाथ सिंह जी ने क्या कहा कि हमारे जवान हुए सुनिए ना, एक सुनिए ना जरा, राज
नहीं नहीं, मैं मैं आपसे ये पूछ रहा हूं, वो गरिमा बढ़ाने वाली बात थी, ठीक बात है? प्रधान अपने देश के प्रधानमंत्री को कहें कि चूहे जैसा काम कर रहे हैं।
विवेक जी सुनिए ना भाई जरा, उन्होंने कहा राजनाथ सिंह जी ने पार्लियामेंट में कि हमारे जवान घायल हुए हैं।
जी,
क्या था वो घायल? क्या मॉर्निंग वॉक करते हो गए वो? आपस में युद्ध हुआ, झगड़ा हुआ, लड़ाई हुई, हमने उनको पीटा, उन्होंने हमारे यहाँ चोट मारी। क्या ये सच नहीं है? राहुल जी ने क्या गलत कहा है उसमें? क्या बीस जवान शहीद नहीं?
हमारे सेना पिट कर आए
एक मिनट सुनिए भाई जरा, पिटकर आ गई ऐसा शब्द नहीं है, ये हिंदुस्तान का मीडिया कुछ भी चलाता है।
जी जी,
आप उनके बयान को ध्यान से देखिए कि वो बार बार हमारे यहाँ पर इंट्रूजन कर रहे हैं, क्या सच है कि नहीं है?
जी।
पिटकर आ गए हैं ऐसा कोई शब्द नहीं है उसमें, लेकिन ठीक है, मैं केवल ये पूछता हूं, नौ तारीख को एक घटना घटी और हमारे जवानों ने उनको पीटा, तो तेरह तारीख तक खामोश क्यों थी ये सरकार? तेरह तारीख को ये कहा गया कि नहीं, बीच में छुट्टियां आ गई थी, क्या छुपाना चाहते हैं आप?
ठीक है, मैं बीजेपी से जवाब ले लेता हूं उसका। ठीक है, आलोक शर्मा जी। प्रेम शुक्ला जी कह रहे हैं कि आप संसद में चर्चा से भाग रहे हैं, श्वेत पत्र से भाग रहे हैं, सदन में चर्चा क्यों नहीं चाहते हैं?
जी। देखिए, आज भी और पिछले बार भी यह संसद के दोनों सदनों के जो अध्यक्ष और सभापति हैं वो स्पष्ट कर चुके हैं कि हम नियमानुकूल चर्चा करेंगे। अब ये नियम तोड़कर चर्चा करने चाहें तो संसदीय परंपरा उसका आज्ञा नहीं देती है, पहली बात। दूसरी बात, जो शेर और चूहे की बात कर रहे हैं, अड़तीस हजार वर्ग किलोमीटर की भूमि जब पंडित जवाहरलाल नेहरू की कायरता के कारण चली गई तो वो कौन से प्राणी से उसकी जो है तुलना की जाए नेहरू जी की? जरा Congress की जो शब्दकोश है, Mallikarjun Kharge जिसके संपादक हैं, उस शब्दकोश से जरा आलोक शर्मा ढूंढ कर बताइए, अड़तीस हजार किलोमीटर चीन के जबड़े में डालने के दुष्कर्म के लिए पंडित जवाहरलाल नेहरू की किस पशु से तुलना की जाए? क्योंकि चूहे से भी नीचे उसकी तो तुलना करनी पड़ेगी। आप कृपा करके बताइए, चार हजार वर्ग किलोमीटर जो पाकिस्तान ने चीन को गिफ्ट कर दिया पंडित जवाहरलाल नेहरू की कायरता के कारण, उसके लिए पंडित जवाहरलाल नेहरू के लिए कौन से शब्दों का प्रयोग किया जाए? जरा वो उस प्राणी का भी नाम Mallikarjun Kharge के शब्दकोश से जरा ढूंढ लीजिएगा शर्मा जी। और आप कृपा करके बताइए, ढाई सौ किलोमीटर जो चुमुर क्षेत्र में डॉक्टर मनमोहन सिंह के कार्यकाल में घुस आए, तो संसद में ये बयान आपने क्यों नहीं दिया?
जी।
किस प्राणी से डॉक्टर मनमोहन सिंह की तुलना की जाए वो भी जरा बता दीजिए।
ठीक है जी, लेकिन प्रेम जी जी जी
जोरावर किले पर दो हज़ार बारह में कब्जा हो गया, आपने तो लाइव लाइव जो है लाइव जो है टेलीकास्ट संसद में कराया था मेरे हिसाब से।
जी
और आज हम कह रहे हैं, विदेश मंत्री, रक्षा मंत्री, सारा देश, कि एक इंच भी भारत की भूमि में चीन नहीं घुस सकता। लेकिन आप चूंकि चीन के सामने दुम हिलाने का
ये सब घर से ही हैंडीक्राफ्ट का बिजनेस करके हर महीने लाखों कमाते हैं। आपको भी ये करना है, इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
आपका रिकॉर्ड रहा है, तो चीन के चंदाखोर इसलिए चिल्ला रहे हैं कि अरे भाई चंदा आपने दिया तो तारीफ किसकी करें। तो Rahul Gandhi जो चीन के लिए बिके हुए व्यक्ति है, बिके हुए एमओयू साइन करके बिका हुआ व्यक्ति है, उस बिके हुए व्यक्ति ने जो है वो चीन की सरकार का ही समर्थन करेगा ना।
जी नहीं, लेकिन प्रेम जी सवाल यह है, सरकार अगर इतनी आश्वस्त है, जी जी प्रेम जी, सरकार अगर इतनी आश्वस्त है तो सदन में चर्चा हो जानी चाहिए।
अब क्या अब, अब उनको डिप्लॉयमेंट बताएंगे संसद में?
प्रेम जी, प्रेम शुक्ला जी, आश्वस्त है सरकार तो सदन में चर्चा करा लीजिए।
अब चीन नहीं बताइए विवेक, नहीं विवेक जी आप सुन लीजिए, विवेक जी सुन लीजिए, समझ गया मैं आपका प्रश्न, अब समझ गया मैं प्रश्न, उसका उत्तर तो सुनेंगे।
उनका विपक्ष का सवाल यही है ना, विपक्ष पूछ रहा आप चर्चा क्यों नहीं कराना चाहते? जी
सब नहीं समझ गया मैं प्रश्न। अब इनके इनके सांसद श्रीमान मनीष तिवारी पूछ रहे हैं कि आर्मी का डिप्लॉयमेंट जरा बताइए।
तो ये चीन के एजेंट जो चीन की चंदा पर पलते हैं, इनके लिए अब डिप्लॉयमेंट बताया जाएगा। डिप्लॉयमेंट संसद में बताया जाएगा कि आर्मी का डिप्लॉयमेंट कैसे, पूछ लीजिए आर्मी यहाँ डिफेंस एक्सपर्ट बैठे हैं, डिप्लॉयमेंट क्या शेयर किया जा सकता है पार्लियामेंट से कि हमारे रडार कैसे डिप्लॉयड है, एयरफोर्स कैसे डिप्लॉयड है, ने, नेवी कैसे डिप्लॉयड है, आर्मी कैसे डिप्लॉयड है, डिप्लॉयमेंट बताया जाएगा। डिप्लॉयमेंट पूछ रही है चीन के चंदे पर पलने वाली प्रजाति।
INDIATV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।